हेलो फ्रेंड्स, मैं संगीता और स्वागत है आपका मेरे channel easy life with Sangeeta में। आज मैं आपको गर्मियों के लिए बहुत ही खास Banana facial बताने जा रही हूँ, जिससे आपकी स्किन पर बहुत ही अच्छा निखार आएगा और आपको पार्लर जाने की ज़रूरत बिल्कुल भी महसूस नहीं होगी। तो यहाँ पर फर्स्ट स्टेप में आपको चाहिए गुलाब जल। सबसे पहले हमें गुलाब जल से अपने फेस को क्लीन करना है। तो इसके लिए मैंने थोड़ी सी ये कॉटन ली है और इसमें गुलाब जल लगाने के बाद आप इसे अपने फेस पर इस तरीके से लगाइए। इससे अच्छी तरीके से आपको अपने फेस को क्लीन करना है। जो भी डस्ट, मिट्टी या मेकअप वगैरह होगा वो सब हट जाएगा इससे आपके चेहरे से और फेस एकदम क्लीन हो जाएगा। बहुत ही अच्छी तरीके से इसे क्लीन कर लीजिए। अब चलते हैं सेकंड स्टेप की ओर। तो सेकंड स्टेप में हम करेंगे स्क्रबिंग। तो इसके लिए मैंने लिया है एक चम्मच चावल का आटा। अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच कच्चा दूध। दूध यहाँ पर आपको कच्चा ही लेना है और साथ में मैं इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच गुलाब जल। अब इस सबको बहुत ही अच्छी तरीके से आप मिक्स कर लीजिए और मिक्स करने के बाद अब ये आपका स्क्रबर बन के तैयार हो गया है। चावल के आटे में ऐसी प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो डेड स्किन को रिमूव करती हैं और कलर को फेयर बनाती हैं। चावल का आटा बहुत ही अच्छा होता है स्किन के लिए। आप चावल को मिक्सी के जार में डालकर पीसकर चावल का आटा तैयार कर सकते हैं। अब इस तरीके से इसे अपने फेस पर लगाकर स्क्रब करें। बहुत ही हल्के हाथों से स्क्रब करना है आपको। इससे जो भी डेड स्किन है वो सब रिमूव हो जाएगी और कलर एकदम फेयर हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको इस तरह दो से तीन मिनट तक ही स्क्रब करना है बस। बहुत ही हल्के हाथों से करना है ये काम। इस तरह स्क्रब करने के बाद आप फिर इसे क्लीन कर लीजिए, पानी से धोकर साफ़ कर लीजिए। और अब चलते हैं थर्ड स्टेप की ओर और,, इसमें हमें चाहिए केला। मैं यहाँ पर आधा केला ले रही हूँ और केले को आपको एक कटोरी में डालकर अच्छी तरीके से मैश कर लेना है। केले को लगाने से स्किन हमेशा जवान व खूबसूरत दिखती है। केले में काफ़ी मात्रा में पानी पाया जाता है जो स्किन को हाइड्रेट करता है और स्किन को छिलने व ड्राई होने से बचाता है। केला लगाने से झुर्रियाँ दूर होती हैं, ये मृत त्वचा को हटाता है और स्किन में बहुत ही अच्छी चमक लाता है। अब यहाँ पर केले में मैं ऐड कर रही हूँ बेसन और इसके बाद मैं इसमें डालूँगी दूध। एक चम्मच बेसन ऐड किया है और दो चम्मच मैं इसमें कच्चा दूध डाल रही हूँ। अब हम इसमें बहुत ही ख़ास चीज़ ऐड करने वाले हैं और वो है शहद। एक चम्मच शहद आपको इसमें ऐड करना है और साथ में अब मैं इसमें डालूँगी गुलाब जल। यहाँ पर एक चम्मच गुलाब जल मैं इसमें ऐड कर रही हूँ।
अब इस सबको बहुत ही अच्छी तरीके से आप मिक्स कर लीजिए। बेसन स्किन में निखार लाता है, स्किन एजिंग की प्रॉब्लम को दूर करता है, टैनिंग को कम करने में हेल्पफुल है। यह स्किन में जो एक्स्ट्रा ऑयल होता है उसको हटाता है और उसे वापस आने से रोकता है। इसके छोटे-छोटे कण फेस से डेड स्किन को हटाने में बहुत ही हेल्पफुल होते हैं। अब यहाँ पर मैं इसमें डाल रही हूँ एक विटामिन ई का कैप्सूल, जो स्किन पर बहुत ही अच्छा ग्लो लाएगा। हमने इसमें शहद का यूज़ किया है। शहद का यूज़ करने से चेहरे पर Natural ग्लो आता है, यह रूखेपन को दूर करता है और स्किन को डीपली मॉइस्चराइज करता है, स्किन को एकदम बेबी सॉफ्ट बनाता है। अब इस सबको अच्छी तरह मिक्स करने के बाद आपको इसे अपने फेस पर लगाना है और फेस पर लगाकर आपको कम से कम 10 से 15 मिनट तक मसाज करनी है। ये Natural Facial बहुत ही अच्छा है। इसका यूज़ करने से आपकी एजिंग की प्रॉब्लम दूर होगी, झुर्रियाँ झाइयाँ दूर हो जाएंगी। बहुत ही अच्छी तरीके से ये आपके चेहरे को क्लीन करेगा, डेड स्किन रिमूव होगी, कलर भी फेयर होगा और स्किन पर बहुत ही अच्छा ग्लो आएगा। आपको इस Facial को कम से कम 15 से 20 दिन में एक बार ज़रूर यूज़ करना है। अब यहाँ पर इस तरह 15 से 20 मिनट तक मसाज करने के बाद आपको एक मोटी लेयर इस पेस्ट की आपके फेस पर लगा लेनी है और इसको लगाने के बाद 10 मिनट के लिए ऐसे ही फेस पर रहने दें और फिर नॉर्मल पानी से धोकर अपने फेस को साफ़ करें। फेस को धोने के बाद कोई भी मॉइस्चराइज़र आप अपने फेस पर लगा लीजिए। पूरे एक दिन तक कोई साबुन और फेस वॉश आपको फेस पर नहीं लगाना है। ये Facial बहुत ही अच्छा है, एक बार यूज़ कीजिए। अगर ये Facial पसंद आए तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद।